Hello everyone, welcome to my channel again. And इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं codeforces round 785 related for div 2 का second problem a perfectly balanced string के बारे में। सो, क्वेश्चन पे मूव करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को Subscribe करना। मैं यहाँ पे codeforces, leetcode, codechef, atcoders की वीडियो ट्यूटोरियल्स प्रोवाइड करता हूँ एंड वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। ओके, सो आप चैनल पे एक बार विजिट करो, अगर आपको पसंद आता तो आप तो ज़रूर इसको Subscribe करते हुए जाना। चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में क्या है कि आपके पास एक String एस है एंड ये सारे पॉसिबल ट्रिपलेट के लिए वैलिड होना चाहिए। सच क्या इसमें वैलिडिटी क्या है कि टी जो है सबसे पहले एक नॉन एम्प्टी सब String है एस का एंड you and we कोई भी दो कैरेक्टर है जो पूरे एस में कहीं भी प्रेजेंट होगा। ओके, सो यहाँ पे एस में प्रेजेंट होने की बात कर रहा है, ना कि टी में प्रेजेंट होने की। ठीक है, difference between frequency of U and V in T is no more than one. Like अगर हम टी एक डिफाइन करते हैं ट्रिपलेट अपना टी यू वी, जो कि टी सब String है एस का, तो वहाँ पे frequency of U and frequency of V के बीच में जो डिफरेंस है वन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मीन्स या तो ये ज़ीरो हो या तो इसकी फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस वन हो। ओके, अगर ये सारे ट्रिपलेट के लिए वैलिड है तो ये एक परफेक्टली बैलेंस्ड जो है आपका String कहलाएगा एंड उस केस में आपको यस प्रिंट करना, अदरवाइज आपको प्रिंट नो करना आंसर। ठीक है, अगर एक भी ट्रिपलेट अगर जो है वो बैलेंस्ड नहीं है तो। ओके, सो ठीक है, अब क्वेश्चन पे हो गया तो हम अपना जो है सॉल्यूशन पार्ट पे चलते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो है String में दो तरह की कंडीशन होती है। पहला कंडीशन ये कि String के सारे कैरेक्टर जो हैं वो अपना यूनिक कैरेक्टर है। यूनिक कैरेक्टर कहने का मतलब, अब आपको कि यूनिक मैंने क्यों लिया है यहाँ पे, लाइक मैंने क्यों सेपरेट किया यूनिक कैरेक्टर अगर सारे हैं और कोई एक कैरेक्टर की फ्रिक्वेंसी एक से ज़्यादा है तो वो मैं आपको बताऊंगा लेटर। यहाँ पे सारे कैरेक्टर अगर यूनिक है किसी String के, like A B C D E, ठीक है, अगर यूनिक कैरेक्टर है मीन्स अगर हम किसी पर्टिकुलर सब String को ऐसा चूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे दो तरह के पॉसिबिलिटीज़ है किसी भी कैरेक्टर के लिए, या तो फ्रीक्वेंसी ज़ीरो होगा या तो किसी भी कैरेक्टर के लिए फ्रीक्वेंसी वन होगा। ठीक है, हम सेपरेटली बात करें यूनिक कैरेक्टर के लिए, एक String में सारे कैरेक्टर यूनिक है मीन्स सारे कैरेक्टर की फ्रीक्वेंसी या तो ज़ीरो या तो वन है। ओके, तो उस केस में अगर हम पर्टिकुलर सब String चूज़ कर रहे हैं तो सब String में या तो कैरेक्टर की फ्रीक्वेंसी, जैसे कि यहाँ पे ई की फ्रीक्वेंसी नहीं है तो इसकी फ्रीक्वेंसी ज़ीरो है, और वहाँ पे C की फ्रीक्वेंसी देखें तो C की फ्रीक्वेंसी है तो उसकी फ्रीक्वेंसी वन हम देखेंगे। अगर ऐसा कुछ हो रहा तो इसकी मैक्सिमम जो होगी फ्रिक्वेंसी डिफरेंस जो होगा वो मैक्सिमम वन ही होगा। अगर दोनों कैरेक्टर वन वन है तो उस केस में ज़ीरो होगा, नहीं तो वन होगा। तो इस केस में जो हमारा यूनिक कैरेक्टर अगर हमारे पूरे स्ट्रिंग में है तो इस केस में ज़ीरो और वन की पॉसिबिलिटीज जो कि हमारे आंसर को हमेशा परफेक्टली बैलेंस्ड बना रहा है पूरे सब स्ट्रिंग को। तो कोई भी हम दो आ, कोई भी एक सब स्ट्रिंग अगर हम चूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे यही दोनों पॉसिबिलिटीज होगी। तो इस केस में ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है, बट दिक्कत तब होगी, ठीक है, अगर ऐसा सब हमारे पास पूरे स्ट्रिंग ही ऐसा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम तब होगी जब कोई एक कैरेक्टर जो है पूरे स्ट्रिंग में, एक या एक से ज़्यादा कैरेक्टर, उसकी फ्रिक्वेंसी एक से ज़्यादा होगी। लाइक मैं कोई एक बड़ी से String है उसमें एक छोटी से सब स्ट्रिंग को चूज़ करता हूँ, ओके, एक छोटी से सब स्ट्रिंग चूज़ करता हूँ, वहाँ पे मैं लेट सपोज कि अपना एक बी यहाँ पे है और एक बी की अकरेंसेज यहाँ पे। मैंने क्या चूज़ किया है, एक ऐसे सब स्ट्रिंग को चूज़ किया है जहाँ पे बी के अकरेंसेज लाइक कंसेक्यूटिव बी के अकरेंसेज है। मैंने माना कि इस पूरे सब स्ट्रिंग में एटलीस्ट एक करेक्टर है, क्योंकि यूनिक को मैंने तो यहाँ पे हैंडल कर लिया, अब एटलीस्ट एक करेक्टर तो इसमें ज़रूर होगा जिसकी फ्रीक्वेंसी एक से ज़्यादा होगी। लेट सपोज ये बी है और उस बी की दोनों कंसेक्यूटिव जो है, दो कंसेक्यूटिव अकरेंसेज को मैंने यहाँ पे लिया। अब यहाँ पे देखिए, अगर ऐसे कुछ केसेस आते हैं तो आपको क्या होगा, यहाँ पे मैं दो तरह का आपको कंडीशन देता हूँ। यहाँ पे एक तो ये हो गई, तो ये बी है और इस ये बी है। अब एक सी को मैं बाहर लिखता हूँ और यहाँ पे ए लिखता हूँ, यहाँ पे ए लिखता हूँ एंड यहाँ पे भी ए लिखता हूँ। अब देखिए, अगर ऐसा कुछ केस है तो अगर आपने इस सब स्ट्रिंग को चूज़ किया है जहाँ पे कोई एक कैरेक्टर की फ्रीक्वेंसी एक से ज़्यादा टाइम्स है, तो उसमें क्या होनी चाहिए, अगर ये सी को अगर हम देखें, अगर हमने सी बी और ये वाली सब स्ट्रिंग को चूज़ किया है एज ए ट्रिपलेट, तो क्या होगा, ये बी की जो फ्रीक्वेंसी है वो एटलीस्ट, क्योंकि हमने दो कंसेक्यूटिव बी लिया तो इसकी फ्रीक्वेंसी एग्जैक्ट टू होगी, जो रिपीटेड कैरेक्टर है उसकी फ्रीक्वेंसी एग्जैक्ट टू होगी, और चूँकि एक एक्स्ट्रा कैरेक्टर को यहाँ पे आने वाला है, तो अगर हमने कोई ऐसा कैरेक्टर चूज किया जो इस सब स्ट्रिंग में नहीं है कहीं पे भी और वो कहीं बाहर में है, ठीक है, बाहर इन द सेंस कि पूरे स्ट्रिंग में प्रेजेंट है, लाइक यहाँ पे पूरे स्ट्रिंग में प्रेजेंट के कैरेक्टर के देख रहे हैं तो ए बी सी है, और अगर हमने यहाँ पे ए लिया होता, लाइक हमने इसको कर दिया ए, ए कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है, अगर मैं करता हूँ ये सब स्ट्रिंग, लाइक ये यहाँ पे कैरेक्टर मैं जो इन दोनों के बीच में कैरेक्टर ले रहा हूँ, तो अगर वो कैरेक्टर ए होता ठीक है। तो चूंकि एक एक फ्रीक्वेंसी एटलीस्ट वन तो होती, मीन्स यहाँ पे प्रेजेंट कैरेक्टर है, और यहाँ पे अगर एब्सेंट कैरेक्टर है तो ये ज़ीरो होगी। तो अगर ये ज़ीरो हुई तो ज़ीरो टू के बीच में डिफरेंस हो जाएगा टू, जो कि वन से ज़्यादा है, और इसकी फ्रीक्वेंसी होगी वन एटलीस्ट। मैं ये नहीं कर रहा हूँ कि वन एग्जैक्ट ही होगी, बट वन तो होगी। तो अगर ये वन हो रही है तो ये वन टू का बीच का डिफरेंस वन होगा। अब आप कहोगे एक से ये ज़्यादा हो गया तो क्या दिक्कत होगी, वो हम बाद में फिर देखेंगे इसको। बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इससे ये क्या समझ में आता है कि दो कंसेक्यूटिव अकरेंसेस किसी कैरेक्टर के तो उसके बीच में वो सारे कैरेक्टर होने चाहिए जो पूरे String में प्रेजेंट है। लाइक सी अगर यहाँ प्रेजेंट है तो एटलीस्ट वन टाइम सी तो यहाँ होना ही चाहिए था, ठीक है। तो अब हम इस सब String को चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे बैलेंस्ड रहेगा। बट क्या हो कि दो कंसेक्यूटिव बी के बीच में एक टाइम सी तो ठीक है, बट मल्टीपल टाइम सी आ गया। तब यहाँ पे अगर हम देखें तो फ्रीक्वेंसी जो है सी की काफ़ी ज़्यादा है, लाइक यहाँ पे सी की फ्रीक्वेंसी तो फाइव है, सी की फ्रीक्वेंसी फाइव हो गई, ओके, एंड बी की फ्रीक्वेंसी तो अभी भी टू है। तो आप कहोगे ये तो यहाँ अब हमने जो ऊपर डिस्कस किया था उस हिसाब से ये तो बैलेंस्ड है, बट हम अगर हम उस कंडीशन से देख रहे हैं तो ये वाले String बी के लिए हिसाब से बैलेंस है, बट हम कंसेक्यूटिव दो सी के लिए अगर चेक करेंगे तो यहाँ पे तो दो कंसेक्यूटिव सी के लिए क्या होगा, ये सी है, और मैंने क्या बोला था कि दो कंसेक्यूटिव कैरेक्टर के बीच में वो सारे कैरेक्टर आने चाहिए जो पूरे सब String में, पूरे String में कहीं ना कहीं प्रेजेंट है। तो लाइक अगर हम बी और सी का ट्रिपलेट अगर दो इस सब String के लिए चेक कर रहे हैं तो बी की क्यू की ज़ीरो हो जाएगी और सी की बी की हो जाएगी ज़ीरो और सी की हो जाएगी दो, ठीक है। तो फिर से यहाँ पे डिफरेंस हो जाएगा तो जो कि पॉसिबल नहीं होना चाहिए, इस केस में भी नहीं होगा। तो अल्टीमेटली अगर आप चेक करोगे तो उस केस में क्या होगा, आपके पास अल्टरनेट टाइप ऑफ कैरेक्टर आएंगे, लाइक ए बी है सी है, फिर अगर बी आ रहा है तो यहाँ पे डबल टाइम सी नहीं होगा, एक वैलिड String के मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे सी नहीं होगा डबल टाइम। अगर डबल टाइम सी हुआ तो ऑलवेज नो हो जाएगा, क्योंकि इस दो के लिए तो सही हो जाएगा, like A B C C B किया, इस बी बी के लिए तो चेक करूँगा तो सही होगा, बट ये सी सी के लिए अगर चेक करूँगा तो फिर ये वाली प्रॉब्लम जो है यहाँ पे नो प्रिंट करेगा, ओके। ऐसा है। फिर अगर उसके बाद हम चेक कर रहे हैं तो लाइक यहाँ पे ए हो रहा है, ऐसा कुछ हुआ, फिर आपका जो है सी है वो बी है, किसी भी रैंडम रैंडम ऑर्डर में चलता रहेगा, बट दो कंसेक्यूटिव के बीच में सारे कैरेक्टर आने चाहिए। लाइक यहाँ पे ए अगर नहीं है तो यहाँ पे ए आ जाएगा, ठीक है, ऐसा कुछ आ रहा होगा पूरा। अगर आप इसको लाइक विजुअलाइज कर रहे हो सारे सारे सब String के लिए अगर हम देखें तो ऐसे ही कुछ कंडीशन आएगा, ओके।
तो बस यही वाली पॉइंट थी कि अगर दो कंसिक्यूटिव के बीच में हम देख रहे हैं तो वो सारे कैरेक्टर आने चाहिए जो कहीं ना कहीं सब String, जो हमारे पूरे String में प्रेजेंट है, और वो आपको रीज़न समझ में आ रहा है। अगर नहीं प्रेजेंट वाले कैरेक्टर को मैंने चूज़ कर लिया, अगर कोई कैरेक्टर लेट सपोज नहीं है, कोई कैरेक्टर एक्स है जो नहीं है प्रेजेंट, लाइक वो सिर्फ आउटसाइड में है, वो इनसाइड द सब String नहीं है, तो मैं एक्स के साथ वो चूजन कैरेक्टर एक्स, जैसे यहाँ पे बी के लिया तो एक्स और बी ले लिया। अब एक्स की फ्रीक्वेंसी ज़ीरो है और बी की फ्रीक्वेंसी दो है, तो यहाँ पे डिफरेंस जो अपना वन से ज़्यादा हो जाएगा जो कि दो है, और इस केस में हमारा आंसर जो होगा नो प्रिंट होना। ओके, तो मैं अब क्या कर रहा हूँ, मैं आपको कोड से एक्सप्लेन करता हूँ। पहले तो कोड में मैंने क्या किया, एज it is जो लगभग आपको मैंने बताया वही चीज़ किया है मैंने। एस इनपुट लेते के साथ यहाँ पे इसकी साइज़ कैलकुलेट की। मैप में मैं क्या कर रहा हूँ, मैप में मैं रख रहा हूँ कि कौन कौन से अपने कैरेक्टर हमें हमारे जो है पूरे String में प्रेजेंट है। ओके, क्योंकि मुझे जब भी दो कंसेक्यूटिव अकरेंसेज मिलेगा तो वो मुझे चेक करना। अब मैं रख रहा हूँ वेक्टर ऑफ सारे कैरेक्टर की जो फ्रीक्वेंसी, लाइक अगर मैं बी बी की चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे बी फर्स्ट पोजीशन पे आ रहा, फिर फोर्थ पोजीशन पे बी आ रहा, तो यहाँ पे zero index and three index, तो बी में मैं सेट कर यहाँ पे उसकी सारे इंडेक्स को मैं रख रहा हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, सारे इंडेक्स के बीच में चेक करूँगा। अब जैसे कि मुझे मिल रहा जीरो और थ्री, लेट सपोज बी के लिए अगर देखूँ तो जीरो और थ्री मिला, तो लाइक मैं चेक करूँगा यहाँ पे, ये हो गई अपने जीरो, ठीक है, इसको करते हैं ब्लैक से, ये है अपने जीरो और ये है थ्री। अब जीरो और थ्री के बीच में मैं देख रहा हूँ, ठीक है, तो ये हो गई, तो अपने सारे कैरेक्टर होने चाहिए इस बीच में। तो अब क्या करूँगा, सारे कैरेक्टर का मतलब है कि अपने पास जो होगा, लाइक यहाँ पे अपने पास वेक्टर आ गया सारे पोजीशन के लिए। अब वेक्टर के लिए मैं सारे ये देखूँगा और जो जो हैं अपने पास, ठीक है, तो अगर उसका डिफरेंस, ठीक है, अगर आप उसका डिफरेंस जो है वो यहाँ पे हम देखते हैं इन दोनों के बीच में, इन दोनों के बीच में अगर इन आ, इनका जो डिफरेंस है दो कैरेक्टर के बीच में, अगर वो साइज़ ऑफ एम से ज़्यादा हो गया, ठीक है, साइज़ ऑफ एम से ज़्यादा हो गया तो ठीक है, या इक्वल है तो भी ठीक है। इसका कहने का मतलब क्या होगा, लाइक उसको मैं ऐसे दिखाता हूँ, जैसे कि यहाँ पे अपना है बी है और बी है। अब पूरे सब String में हमारे पास लेट सपोज कि ए और सी है, ठीक है, तो पूरे सब String में हमारे पास तीन कैरेक्टर हो गए, तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो तीन होना चाहिए एटलीस्ट। मीन्स यहाँ पे जो है वो बी हो गया, यहाँ पे कहीं ना कहीं एक ए है, कहीं एक सी है, ठीक है, इतना होना चाहिए एटलीस्ट 0 1 2 3 है, तो एटलीस्ट इसका जो डिफरेंस है वो 3 है। अगर आप कहोगे तो यहाँ पे डबल टाइम ए हो गया तो फिर से वही वाली बात है, डबल टाइम में होगा तो इन दोनों के लिए फिर से चेक करेंगे तो नहीं हो पाएगा। ओके, बस इसको मैंने दूसरे ढंग से चेक किया कि इन दोनों के बीच में जो है ये जो सारे String, String में जो सारे कैरेक्टर प्रेजेंट हैं वो एटलीस्ट वन टाइम्स होने चाहिए, तो उसके लिए मैंने साइज़ का बस यूज़ कर लिया। अब साइज़ ऑफ मैप क्या होगा, वो सारे कैरेक्टर की बस अकरेंसेस को बता रहा होगा। मीन्स अगर ए कहीं ना कहीं प्रेजेंट है तो साइज़ ऑफ मैप जो होगा वो वन टाइम हो जाएगा, बी प्रेजेंट है तो वन टाइम फिर से इंक्रीज कर जाएगा। अगर ऐसा नहीं होता तो नो प्रिंट हो जाएगा। एंड सारे सब String को चेक करने के बाद मैं अगर चेक कर रहा हूँ कि सारे सब String में ठीक है तो फाइनली अपना आंसर जो है वो यस हो जाएगा। ओके, सो इस video में इतना ही था एंड I hope आपको सॉल्यूशन, एक्सप्लेनेशन, एवरीथिंग आपको समझ में आया होगा। बट अगर किसी भी तरीके का आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में करो, बताओ। एंड क्वेश्चन का लिंक चैनल का एंड क्वेश्चन का लिंक, कोड का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप ज़रूर से जाकर वहाँ पर चेकआउट करना। ओके, मिलते हैं अगले video में, बाय बाय।